महामारी की दूसरी लहर से जूझ रहे भारत को इस बीमारी से सिर्फ वैक्सीन ही बचा सकती है। देश में दो वैक्सीन निर्माता होने के बावजूद देश वैक्सीन की भारी किल्लत का सामना कर रहा है। इस बीच राष्ट्रीय तकनीकी सलाहकार समूह की ओर से टीकाकरण पर नई गाइडलाइन आई है। तो क्या है नई गाइडलाइन, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। देश में संक्रमण की दूसरी लहर से निपटने के लिए देश भर में वैक्सीनेशन कार्यक्रम चल रहा है, जिसे लेकर एक सरकारी पैनल ने कोविड 19 वैक्सीनेशन में बदलाव को लेकर कुछ सुझाव दिए हैं। टीकाकरण पर राष्ट्रीय तकनीकी सलाहकार समूह यानी एनटीएजीआई ने Covishield vaccine की दो खुराक के बीच अंतर को बढ़ाकर 12 से 16 सप्ताह करने की सिफारिश की है। हालांकि कोवैक्सीन की खुराक के बीच अंतराल के लिए कोई बदलाव अभी सामने नहीं आया है। एनटीएजीआई के सुझाव के अनुसार गर्भवती महिलाओं को कोई भी वैक्सीन लेने का विकल्प दिया जा सकता है और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को प्रसव के बाद किसी भी समय टीका लगाया जा सकता है। वर्तमान प्रोटोकॉल के अनुसार संक्रमण से उबरने के 4 से 8 सप्ताह बाद टीका लगवाना चाहिए। वर्तमान में कोविशील्ड की दो खुराक के बीच 8 से 12 सप्ताह का गैप है। कई राज्यों में टीके की कमी की रिपोर्ट के बाद ये सिफारिशें आई हैं। इन सिफारिशों को अब वैक्सीन प्रशासन के राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह को भेजा जाएगा। यहाँ पर इन सिफारिशों पर रिव्यू किया जाएगा। दिल्ली, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना सहित कई राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए घरेलू आपूर्ति की कमी के कारण एंटी कोरोना वायरस शॉट्स की खरीद के लिए वैश्विक निविदा का चयन करने का फैसला किया है। DB Live ki report.